केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, छः करोड़ से अधिक लोगों को मिलेगा फायदा। जी हाँ दोस्तों, एक बेहद महत्वपूर्ण जानकारी और बेहद महत्वपूर्ण खबर छः करोड़ से अधिक सब्सक्राइबर्स के लिए। तो खबर के अनुसार कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO ने अपनी पेंशन स्कीम में एक बड़ा बदलाव किया है, जो कि करोड़ों सब्सक्राइबर्स को राहत देने वाला है। दरअसल रिटायरमेंट बॉडी फंड ने छः महीने से भी कम समय में रिटायर होने वाले सब्सक्राइबर को कर्मचारी पेंशन योजना यानी कि EPS 95 के तहत जमा राशि निकालने की अनुमति दे दी है। पीटीआई के मुताबिक श्रम मंत्रालय की ओर से यह बयान जारी किया गया है और ये जानकारी दी गई है, जिसमें बताया गया है कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ने सरकार से जो सिफारिश की उसमें छः महीने से भी कम सेवा अवधि वाले सदस्यों को अपने EPS खाते से निकासी की सुविधा देना भी शामिल है। देश भर में साढ़े छः करोड़ से ज़्यादा EPFO के सब्सक्राइबर हैं और इसके साथ ही न्यासी मंडल ने चौंतीस वर्षों से अधिक समय से इस योजना का हिस्सा रहे मेंबर्स को भी अनुपातिक पेंशन लाभ देने की भी सिफारिश की गई है। इस सुविधा से पेंशन भोगियों को रिटायरमेंट लाभ के निर्धारण के समय ज़्यादा पेंशन मिलने में मदद मिलेगी। गौरतलब है कि अभी तक कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO के सब्सक्राइबर्स को छः महीने से कम की सेवा बाकी रहने पर सिर्फ अपने कर्मचारी भविष्य निधि खाते यानी कि ईपीएफ में जमा राशि की निकासी की ही अनुमति मिली हुई है, लेकिन रिटायरमेंट बॉडी फंड की ओर से लिए गए इस बड़े फैसले के बाद अब उन सब्सक्राइबर्स को भी बड़ी राहत मिलेगी जिनकी कुल छः महीने की ही सेवा बाकी है। सीबीटी की ओर से सोमवार को ये बैठक हुई थी और ये 232वीं CBT की बैठक थी। तो इस बैठक में सरकार से ये सिफारिश की गई कि EPS 95 योजना में कुछ संशोधन कर रिटायर होने वाले सब्सक्राइबर्स को पेंशन फंड में जमा राशि निकालने की अनुमति दी जाए। श्रम मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए बयान में कहा गया है कि केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव की अध्यक्षता में संपन्न हुई इस बैठक में EPS 95 के तहत जमा राशि निकालने की सिफारिश पर फैसला लिया गया है। तो इस तरीके से ये महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है और अब यहाँ पर छः महीने की सर्विस बाकी रहने पर भी एक कर्मचारी अपना पैसा निकाल पाएगा और इसके तहत अब उनकी पेंशन बढ़ोतरी का रास्ता भी साफ हो गया है। तो इस तरीके से EPFO के द्वारा लिया गया ये महत्वपूर्ण फैसला, जिसका कि फ़ायदा छः करोड़ से अधिक सब्सक्राइबर्स को होने वाला है।